नमस्कार आप देख रहे हैं गमासान.com मैं हूँ आपके साथ दिक्षाभार देव क्या पाले जी बिस्कुट बंध हो जाएगा? कमपनी में लग जाएंगे तालेगी पांच रुपे का बच्चों का प्रेव पाले जी नसीब नहीं होगा क्या पांच रुपे के बिस्किट के भी खरीदा नहीं बचे है? अगर क्या हो रहा है आर्थिक मंदी में पाले जी बिस्किट फैक्टरी पर बड़ा सरकत खड़ा कर दिया है और 10,000 लोगों की नौकरी जा रही है कहा जा रहा है कि देश में आर्थिक मंदी चल रही है लेकिन हमारे देश की वित्त मंदरी निर्मला सीता रमन का कहना है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वैश्विक हालात जरूर खराब हैं और उनका कुछ असर भारत पर दिखाए दे रहा है इसके बावजूद भारत आज की तारीक में सबसे तेजी से बढ़ती हुई अर्थिववस्था है लेकिन इधर पालेजी कमपनी के कैटेगरी हैड मयंक शहा का कहना है कि हमारी कमपनी संकट के दौर से गुजर रही है सरकार ने GST 18 प्रतिशत कर दिया है जबकि GST लागू होने के पहले मात्र 12 प्रतिशत था खासकर 5 रुपे के बिस्किट पर लागत इतनी जादा बढ़ रही है कि अब कमपनी के पास 10,000 लोगों को निकालने के अलावा कोई चारा नहीं बचा है यानि हालात ये हो गए है कि 5 रुपे का बिस्किट भी कमपनी को भारी पढ़ रहा है और बाजार में खरीदार भी नहीं बचे है सबसे बड़ी बात ये है कि पारले जी की 10 फैक्टरियां है और पूरे देश में इन फैक्टरियों में 10 लाख कर्मचारी काम करते है उनका ये भी कहना है कि अगर सरकार ने GST नहीं हटाया तो पाले जी कमपनी गंभीर आर्थिक संकट में फल सकती है हालत ये हो गई है कि मार्किट में 5 रुपे का बिस्किट भी नहीं बिक रहा है और बिटाइनिया वगेरा अनिक कमपनीयों के भी यही हाल है